Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो आज हम करने वाले हैं क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर टू का नेक्स्ट पार्ट। तो लास्ट वीडियो यदि आपने नहीं देखे हैं तो देखिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है ये चैप्टर, क्योंकि हम बात कर रहे हैं केंद्र सरकार की, जिसमें हम राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति ये हम कर चुके हैं। आज हम करने वाले हैं उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री से संबंधित सभी प्रश्न। चलिए स्टार्ट करते हैं। उपराष्ट्रपति के पद की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? उपराष्ट्रपति के पद की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? तो इसका आंसर है अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत उपराष्ट्रपति के पद की व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, उपराष्ट्रपति बनने के लिए क्या उम्र होती है? क्या उम्र होनी चाहिए उपराष्ट्रपति बनने के लिए? तो इसका आंसर है कि कम से कम 35 वर्ष उसकी उम्र जो है वो होनी चाहिए। देखिए, उपराष्ट्रपति बनने के लिए और राष्ट्रपति बनने के लिए 35 वर्ष होनी चाहिए, लेकिन अंतर सिर्फ इतना है कि राष्ट्रपति के लिए वह लोकसभा का सदस्य बनने योग्य हो। इसी तरीके से उपराष्ट्रपति बनने के लिए वह राज्यसभा का सदस्य बनने योग्य हो। ठीक है, राज्यसभा का सदस्य नहीं, राज्यसभा का सदस्य बनने योग्य हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? कैसे होता है उपराष्ट्रपति का निर्वाचन? संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक से होता है। आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली की एकल संक्रमणीय मत पद्धति और गुप्त मतदान द्वारा उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में मत कौन-कौन करते हैं? संसद के दोनों सदन करते हैं, और यहाँ पर जो राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत 12 सदस्य होते हैं वो भी पार्टिसिपेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो अब तक हम ये याद कर चुके हैं कि राज्यसभा का पदेन सभापति होते हैं उपराष्ट्रपति, किंतु वह राज्यसभा का सदस्य नहीं होने से मत का अधिकार नहीं रखते हैं। ठीक है, क्योंकि वह राज्यसभा के सदस्य बनने योग्य हों तो वो उपराष्ट्रपति बनते हैं, लेकिन राज्यसभा का सदस्य नहीं होते हैं, इसीलिए उन्हें वोट का अधिकार नहीं होता है। लेकिन जब किसी विषय पर कोई बहस होती है तो वह पक्ष और विपक्ष इसके बारे में बराबर निर्णायक विचार देने का अधिकार उपराष्ट्रपति को रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, राष्ट्रपति के परामर्श को मंत्रिमंडल तक कौन पहुंचाता है? राष्ट्रपति के परामर्श को मंत्रिमंडल तक कौन पहुंचाता है? इसका सही आंसर है प्रधानमंत्री, यानी कि प्रधानमंत्री जो है वो राष्ट्रपति और मंत्रिमंडल इनके बीच कड़ी का कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन में सहायता एवं परामर्श देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी, जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा। तो यह किस अनुच्छेद में उपबंधित है? तो एक और अनुच्छेद आपको याद करने को मिलता है कि राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन में परामर्श देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी, जिनके हेड होंगे प्रधानमंत्री। तो यह है अनुच्छेद चौहत्तर के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होगी? अभी हमने अनुच्छेद चौहत्तर देखा था, अब हमने देखा है अनुच्छेद पिचहत्तर, जिसमें है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति। आज हमने देखिए तीन अनुच्छेद के बारे में पढ़ा है और लास्ट वीडियो में हमने दो अनुच्छेद के बारे में पढ़ा था। तो इसी तरीके से अनुच्छेद जो है वो आपको लर्न होंगे। देखिए हम कर चुके हैं कि अनुच्छेद बावन में भारत का एक राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद तिरपन में संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, ठीक है। और उसके बाद हमने देखा कि उपराष्ट्रपति के पद की बात हमने अनुच्छेद तिरसठ में देखी। अनुच्छेद चौहत्तर में राष्ट्रपति को परामर्श देने के लिए मंत्री परिषद होगी, जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा। अनुच्छेद पचहत्तर में हमने देखा कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। तो अब ये अनुच्छेद आपको लर्न हो गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, मंत्रिपरिषद का सदस्य बनने के लिए क्या आवश्यक है? मंत्रिपरिषद का सदस्य बनने के लिए क्या आवश्यक है? तो इसका आंसर है कि मंत्रिपरिषद का सदस्य बनने के लिए उसका संसद सदस्य बनना जरूरी है, ठीक है। संसद के किसी सदन का सदस्य होना आवश्यक है। यदि कोई व्यक्ति मंत्री बनते समय संसद सदस्य नहीं है तो उसे छह महीने के अंदर ही संसद का सदस्य बनना अनिवार्य है, ठीक है। तो जरूरी क्या है? संसद का सदस्य बनना अनिवार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, मंत्रियों को शपथ कौन दिलाते हैं? कौन दिलाएँगे मंत्रियों को शपथ? मंत्रियों को शपथ दिलाते हैं राष्ट्रपति, ठीक है। राष्ट्रपति के समक्ष प्रधानमंत्री जो मंत्रियों के हेड हैं उनके सहित प्रत्येक मंत्री को पद और गोपनीयता की शपथ लेनी होती है, ठीक है। तो दो शपथ जो हैं वो लेंगे राष्ट्रपति के समक्ष, प्रधानमंत्री और उनकी मंत्रिमंडल।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, मंत्रिपरिषद का कार्यकाल कितना होता है? मंत्रिपरिषद का कार्यकाल कितना होता है? तो इसका आंसर है कि सामान्यतः पाँच वर्ष का होता है, लेकिन यह निश्चित नहीं होता है क्योंकि हमें पता है कि लोकसभा जो है वो अस्थायी सदन है और कभी भी भंग हो जाता है। यदि संसद का विश्वास प्रस्ताव नहीं होगा तो वो भंग हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए मंत्रिपरिषद का कार्यकाल जो है वो संसद का विश्वास प्रस्ताव प्राप्त होने तक बने रहते हैं, तो वो सामान्यतः पाँच वर्ष होता है या निश्चित नहीं। इन दोनों ऑप्शन में से आपको, इन दोनों लाइनों में से आपको ऑप्शन में मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, मंत्रियों के वेतन भत्ते का निर्धारण कौन करते हैं? मंत्रियों के वेतन भत्ते का निर्धारण करती है हमारी संसद। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मंत्रिमंडल में कौन से मंत्री आते हैं? देखिए एक शब्द है मंत्रिमंडल और एक होता है मंत्रिपरिषद। मंत्रिमंडल में कौन से मंत्री आते हैं? इसमें आते हैं कैबिनेट मंत्री, जैसे गृह मंत्री, वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री, विदेश मंत्री, रेल मंत्री, ठीक है। तो ये मंत्री आते हैं मंत्रिमंडल यानी कैबिनेट मंत्री, ठीक है। तो मंत्रिमंडल में कैबिनेट आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अब हमने मंत्रिमंडल देखा तो मंत्री परिषद में कौन-कौन आएँगे? तो इसमें देखिए जो कैबिनेट मंत्री होते हैं वो भी आते हैं, राज्य मंत्री भी आते हैं और इनकी हेल्प करने के लिए उपमंत्री भी होते हैं। और वहीं मंत्रिमंडल में हमने देखा केवल कैबिनेट मंत्री होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारतीय शासन व्यवस्था का हृदय किसे कहा जाता है? अब ये लाइन जो है वो आपको कहीं भी नहीं मिलेगी यदि आपने टेंथ क्लास की polity नहीं देखी है, क्योंकि आपको लाइन जो है वो हर जगह नहीं मिलती है। अगर ये, यदि आप ये चैप्टर पढ़ रहे हैं तो वहीं आपको ये मिलेगी। भारतीय शासन व्यवस्था का हृदय किसे कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। मंत्रिमंडल जो है यानी कैबिनेट, इसे कहा जाता है भारतीय शासन व्यवस्था का हृदय। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? आंसर है लोकसभा। लोकसभा के प्रति मंत्री परिषद उत्तरदायी होती है। मूल रूप से सर्वोच्च न्यायालय के लिए कितने न्यायाधीश की व्यवस्था की गई है? अब यहाँ पर इसकी लैंग्वेज को अच्छे से समझना है। यहाँ पूछा है सर्वोच्च न्यायालय के लिए कितने न्यायाधीश की व्यवस्था की गई थी, कब? मूल रूप से, ठीक है, प्रारंभ में। तो आंसर है एक मुख्य न्यायाधीश और सात अन्य न्यायाधीश। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, संविधान के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन निश्चित करने का अधिकार किसे दिया गया है? तो देखिए जब हम मंत्रियों की बात करते हैं कि उनके वेतन भत्ते जो है वो संसद डिसाइड करती है, इसी तरीके से जो सुप्रीम कोर्ट है उसके न्यायाधीश के जो वेतन निश्चित करने का अधिकार वो भी हमारी संसद को प्राप्त है।
तो आज हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट आपका जो लास्ट पार्ट आएगा इस चैप्टर का, और उसके बाद आपका सेकंड चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। इसके जब हम वो कर लेंगे तो उसके बाद एक और चैप्टर बचेगा, फिर आपकी polity जो है वो पूरी तरह से हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.